बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, Assalamu Alaikum, welcome back to my channel. कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। Aaj Ham banaa rahe hain Pizza जो कि बहुत ही यम्मी डिलीशियस सा बनकर तैयार हुआ था। तो बगैर वीडियो को स्किप किए स्टेप बाय स्टेप देखिए हम लोगों ने किस तरह से बनाया था और फिर आप भी बनाइए। तो जनाब यहाँ मैंने लिए हैं तीन अदद बड़े बड़े साइज़ के टमाटर, छोटे हों तो आप चार ले लीजिए। हाफ़ टी स्पून सॉल्ट लिया है, वन टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स ली है और वन टीस्पून ऑरिगानो लिया है, मिक्स हर्ब है। और हाफ़ कप के बराबर हमें टमाटो केचप चाहिए और वन टेबल स्पून के बराबर हमें लहसुन अदरक पेस्ट ऐड करना होगा। और मैंने एक पैन में डाल लिया है पानी और इसके अंदर टमाटर डिप करके मैंने बॉईल करने के लिए रख दिए हैं। टमाटर को इतना बॉईल करना है कि इसका पील ऑफ हो जाए। इसका तो सिक्स मिनट मैंने इसे बॉईल किया था और देख सकते हैं इसका कितनी आसानी के साथ इसका छिलका बाहर निकल गया है। ये देख लीजिए, इनको सबको इस तरह से पील ऑफ करके रख लेना है। अब इसके अंदर से हमें इसके बीज अलग कर देने हैं। इसका जो बीज वाला पार्ट है, जो जिसमें बीज होते हैं, ये हमें अलग कर देना है। ये आप देख सकते हैं मैं किस तरह से कर रही हूँ। बीज वाला पार्ट इसका निकाल चुकी हूँ, बिल्कुल भी वो ऐड नहीं करना है। अब हमें लेना है एक मिक्सी जार और इसके अंदर ये पल्प हमें ऐड करना है। अगर थोड़े बहुत बीज इसके चले भी जाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे साथ भी थोड़े बहुत बीज इसके गूदे के साथ लग के चले गए थे। तो अब हमें इसको बिल्कुल फ़ाइन ब्लेंड कर लेना है। ये बॉयल हुआ हुआ है तो ये बहुत जल्दी से ग्राइंड भी हो जाएगा। बिल्कुल बारीक से इसका पेस्ट बनाना है। और यहाँ मैंने लिया है टू टेबल स्पून के बराबर ऑयल और इसमें लहसुन अदरक डाल के हमें सिर्फ सौते करना है एक से दो मिनट। बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना, इसको ब्राउन बिल्कुल नहीं करना, सिर्फ एक से दो मिनट के लिए मैंने इसको सौते किया था। और इसमें हमने टमाटो प्यूरी ऐड कर देनी है और सारे स्पाइसेस एक साथ ऐड कर देने हैं। और इसके अंदर ऑरिगानो लाजमी जाएगा, तभी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा से निकल कर आएगा। और यहाँ मैंने दो से तीन मिनट इसको पकाया था, मिक्स किया था अच्छी तरह। और उसके बाद टमाटो केचप भी ऐड कर दिया था। और पानी मैंने बिल्कुल भी ऐड नहीं किया था क्योंकि इसमें पानी बिल्कुल नहीं जाएगा। और इसको हमें बहुत थिक सा एक बैटर बना के इसका तैयार करना है। ये देखिए इसको बहुत अच्छे से हमें मिक्स करना है। ये देखिए इस फॉर्म में जब ये आ जाएगा, इतना मैंने पकाया था कि ये इतना थिक हो गया था। अब ये बिल्कुल एक चटनी की सूरत में बन चुका है और यही फॉर्म मुझे चाहिए था। अब ये बिल्कुल रेडी है Pizza पे लगाने के लिए। इसे बनाइए, एंजॉय कीजिए इसके साथ Pizza. यहाँ पे मैंने तीन कप मैदा लिया है। यहाँ सॉल्ट है हाफ़ टी स्पून, इंस्टा टीज़ है टू टीस्पून, चीनी है वन टीस्पून, ऑयल है टू टेबल स्पून, गर्म पानी है हमारे पास हाफ़ कप के बराबर, बिल्कुल वार्म होना चाहिए। पाउडर मिल्क लिया है हमने टू टेबल स्पून के बराबर और ये ऑप्शनल है। अब आपने बहुत ध्यान से देखना है और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। ये बिल्कुल वार्म वाटर है वन कप के बराबर। इसके अंदर हमने चीनी ऐड कर दी है और इसको चीनी डिज़ोल्व होने तक चलाएंगे।
इसके अंदर ईस्ट ऐड कर दी है। इस तरह करने से हमारी डो जो है वो बहुत अच्छी सी राइस हो जाती है। बहुत अच्छी सी फ्लफ़ी और राइस बन के होके रेडी होगी हमारी ये डो। अब यहाँ मैंने मैदा ऐड कर लिया है सारा, इसके अंदर पाउडर मिल्क ऐड किया है। अब यहाँ मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये वार्म वाटर है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा राइस हो गई है, बहुत फ्लफ़ी लग रही है आप लोगों को। अब ये सब चीज़ें इसमें मिक्स करके इसको अच्छी तरह से हमें, हमने हाफ़ कप में ये मिलाया था, हमें टोटली वन कप या वन फोर्थ कप के बराबर हमें इसमें वार्म वाटर यूज़ करना होगा। अब जितनी नीड होगी उतना हम पानी वार्म वाटर ही ऊपर से हम डालते रहेंगे और इसको एक डो बना के रेडी कर लेंगे। और ये डो बहुत नरम होगा, बिल्कुल भी हार्ड नहीं होगा, बहुत स्ट्रेचेबल सा नरम सा डो इसका हमें तैयार करना है। ये देखिए मैं गर्म पानी इसमें डालती जा रही हूँ और इसको मैं गूंदती जाऊँगी और ये बहुत ज़बरदस्त हमारा डो बनने वाला है। यहाँ देख लीजिए ये डो मैं सारे मिक्स कर चुकी हूँ। अब इस पॉइंट पे मैं ऑयल ऐड कर दूँगी। ऑयल मैं सिर्फ थोड़ा सा बचाऊँगी और बाकी मैंने सारा ऑयल डाल दिया। टू टेबल स्पून के बराबर था तो मैंने अपनी हथेली की मदद से इसको मैं आगे दिखाती हूँ आपको। ये देखिए इस तरह से इसको गूंदते जाना है तकरीबन टेन मिनट के लिए। ये देखिए कितनी स्टिकी स्टिकी सी लग रही है। ये इस तरह की डो हमें चाहिए। अब एक मैंने बाउल लिया है, इस बाउल में मैंने ऑयल ग्रीस कर लिया है अच्छी तरह से चारों तरफ से, नीचे से भी। और ये देखिए इसके ऊपर भी मैं ऑयल जो बचाया था वो सारा मैंने इस पर लगा दिया है। अब इसको अच्छी तरह से एयर टाइट बॉक्स में रख देंगे हम तकरीबन थ्री आवर्स के लिए। और ये देखिए तीन घंटे के बाद मेरी डो की ये कंडीशन थी, माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह। ये देखिए कितनी अच्छी सी राइस हुई है, बहुत ज़्यादा ये पूरा मेरा बाउल फुल हो चुका है। ये देखिए कितनी अच्छी सी ये राइस हुई है, वाह मेरी ये डो बहुत अच्छी बन के रेडी हुई थी। और आप लोग भी इसी तरह स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो इसी तरह से आप लोगों की भी डो रेडी होगी। मैदा डस्ट करना है। अब इसको यहाँ पे भी इसकी गुंदाई करनी है हमें तकरीबन टेन मिनट के लिए। मैदा डस्ट करते जाना है और इसको अच्छी तरह से ये देखिए इस तरह हथेली की मदद से हमें इसको गूंदना है। हमें मैदा डस्ट करते जाना है और इसी तरह से इसको गूंदना है तकरीबन टेन मिनट के लिए। इसके अंदर जो एयर होगी वो सब निकल जाएगी और ये बहुत अच्छी सी डो बन के हमारी तैयार हो जाएगी। और यहाँ ये डो बिल्कुल रेडी है pizza बनाने के लिए। इतनी डो में हमारा एक लार्ज Pizza बन के तैयार होगा और अगर दो बनाएंगे तो दो स्मॉल Pizza बन के हमारा तैयार हो जाएंगे। अब हम पिज़्ज़े के लिए चिकन रेडी कर लेते हैं। यहाँ हमने लिया है हाफ़ के जी के बराबर चिकन है, बिल्कुल बोनलेस है। Half teaspoon red chilli powder, half teaspoon हल्दी पाउडर है, वन टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा, half teaspoon salt, one teaspoon धनिया powder, one teaspoon red chilli flakes, half cup के बराबर दही है और वन टेबल स्पून के बराबर लहसुन अदरक पेस्ट है। अब ये सारी चीज़ें हम, सारे स्पाइसेस जितने भी हैं हम चिकन में ऐड कर देंगे। आप चाहें तो मैरिनेट करके रख सकते हैं, मेरे पास टाइम नहीं था तो मैंने मैरिनेशन नहीं किए, जस्ट इसी तरह से इसको मैंने पकाना शुरू कर दिया। अगर टाइम हो तो वन आवर के लिए इसको मैरिनेट करके रख दें तो बेस्ट है। और यहाँ मैंने लिया था टू टेबल स्पून के बराबर ऑयल जो हल्का सा गर्म किया था, फिर लहसुन अदरक इसमें ऐड किया था। लहसुन अदरक को इसमें सौते करना है, बहुत ज़्यादा लहसुन अदरक को इसमें नहीं पकाना है, जैसे इसको सौते करना है बस हमने। और ये बहुत अच्छा सा बैटर हमारा बन के रेडी होने वाला है यहाँ पे। और यहाँ पे हमने सारी चिकन और स्पाइसेस जो ऐड किए थे ये यहाँ पे ऐड कर देना है और इसमें दही भी एक साथ ही ऐड कर देना है। सब कुछ इसमें एक साथ डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स करके पकने के लिए रख देना है। और ये टिक्का मसाला का चिकन हम रेडी कर रहे हैं। टिक्का फ्लेवर का हम pizza बना के रेडी करेंगे। बहुत ही यमी बनता है, बहुत ज़बरदस्त बन के तैयार होता है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट में बताइएगा कि रेसिपी कैसी लगी आपको। ये देखिए यहाँ मैंने जस्ट इसको अच्छी तरह से मिक्स करके अब मैं इसको कवर करके रख दूँगी पकने के लिए बोटियाँ गलने तक। और जब ये गल जाएगी तो भुन जाएगी, फिर मिलते हैं। ये देखिए जनाब, यहाँ पे ये मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है, बोटियाँ भी गल चुकी हैं। हमारा मसाला ये बैटर बिल्कुल रेडी है pizza बनाने के लिए। हमारी सारी चीज़ें रेडी हैं, हमने Dough भी रेडी कर ली है, सॉस भी रेडी कर लिया है, हमारा चिकन भी रेडी है। अब देखिए आगे हम और क्या क्या रेडी करते हैं और क्या क्या आपको दिखाते हैं। तो चलिए अब pizza की टॉपिंग की तरफ। अच्छा, मैं इसमें ऑलिव्स और मशरूम्स ऐड नहीं करती हूँ। मैं यहाँ लेती हूँ एक टमाटर, एक प्याज, एक शिमला मिर्च, इन सब चीज़ों को बारीक बारीक सी चॉप कर लेती हूँ। आप चाहें तो लंबी लंबी सी भी कट कर सकते हैं, वो भी मैंने की है, मैं आपको आगे दिखाती हूँ। और टमाटर के बीज निकालना बहुत ज़रूरी है और ओरिगानो इसमें डालना ऊपर से तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ओरिगानो से एक बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है जो pizza में होना चाहिए और pizza उसके साथ बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे देख लीजिए हमारा सॉस भी रेडी रेडी है और ये चीज़ मेरे पास ये चीज़ थी और pizza ये मोज़रेला चीज़ थी और ये कुछ येलो में मुझे मिली थी। और अब ये देख लीजिए आप यहाँ पे मैं pizza रेडी कर रही हूँ। इतना थिन होना चाहिए ये। और इन सब चीज़ों की रेसिपीज़ अलग अलग pizza Dough की और pizza Sauce की मेरे चैनल पर मौजूद है, आप चाहें तो वहाँ से विज़िट करके देख सकते हैं। और यहाँ पे आप लोगों का टाइम ज़ाया ना हो इसलिए मैंने इसको फॉरवर्ड पे लगा दिया है। और यहाँ मैंने pizza ट्रे को ऑयल से ग्रीस कर लिया था और इस pizza Dough के कॉर्नर्स पे भी मैंने ऑयलिंग कर ली थी। जस्ट कॉर्नर्स पे करनी है हमें। और इसको टेन मिनट के लिए कवर करके हमें रख देना है किसी कपड़े से या किसी प्लेट से। टेन मिनट राइस होने के लिए हमने रखा था, उसके बाद हमने इस पर टॉपिंग करनी है। अब हमने यहाँ पे लगाया है pizza Sauce.
टू टेबल स्पून के बराबर। इसको अच्छी तरह से सब जगह लगा लेना है। पूरे pizza पे इसको अच्छी तरह से स्प्रेड कर देना है। और यहाँ पे चीज़ ऐड करनी है सबसे पहले। अगर आपको ज़्यादा चीज़ी पसंद है तो आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में चीज़ ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, चीज़ वैसे भी pizza में थोड़ी ज़्यादा हो तो pizza अच्छा लगता है। तो यहाँ मैंने इस पर चीज़ ऐड कर दी है। अब यहाँ पे मैं इस पर चिकन डाल दूँगी। ये टिक्का फ्लेवर का चिकन है। एंड अब इसके ऊपर शिमला मिर्च और टमाटर रख देंगे हम। अगर क्यूब्स में हो तो वो स्प्रिंकल कर दीजिए। मैंने ये इस तरह से भी कटिंग की थी और क्यूब्स में भी। ये देख सकते हैं आप लोग। अब मैं इस पर प्याज स्प्रिंकल कर दूँगी। और मैंने पहले भी बताया था मशरूम्स एंड ऑलिव्स मेरे घर में कोई भी पसंद नहीं करता तो इसलिए मैं ऐड नहीं करती। अगर आप लोगों को पसंद हो तो वो ज़रूर डालिए, उससे भी एक बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। और ऊपर से हमने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में चीज़ इस पर स्प्रिंकल कर दी है। अब यहाँ पे ऑरिगानो स्प्रिंकल करना है इसके ऊपर। और यहाँ हमने ओवन को प्री हीट किया था एक घंटे के लिए 250 डिग्री पे। इसको अच्छी तरह से प्री हीट करना है एक घंटे के लिए। उसके बाद हमने इसको 15 से 20 मिनट के लिए रख देना है 200 डिग्री पर। और मैंने इसकी दोनों रॉड्स ऑन कर दी थी। आपके पास जो ओवन हो आप उसकी सेटिंग के हिसाब से देख लीजिएगा। 15 से 20 मिनट लगेंगे, हमारा pizza बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अच्छा, मैंने आपको बताया था आगे कि इस Dough से हमारे दो pizza बन के रेडी होंगे, तो ये देख लीजिए नीचे भी मैं इसका सेकंड pizza बना के भी रेडी कर चुकी हूँ और मैंने दोनों ही एक साथ रख दिए थे, ये देख सकते हैं आप। और प्लीज़ इग्नोर करें मेरे ओवन को, <laughs> थोड़ा मैसी हो रहा है। और आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स pizza बिल्कुल रेडी है। ये देख लीजिए इसका फाइनल लुक बहुत ज़बरदस्त सा, बहुत यमी सा, टेस्टी सा बना था। इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी आप लोगों को रेसिपी। यकीनन आप लोगों को और आपके घर वालों को ज़रूर पसंद आने वाला है ये pizza. और रेसिपी अच्छी लगी तो क्या करना है, रेसिपी को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है उन लोगों को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, इससे मेरे आने वाला न्यू नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाएगा। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। लाइक करें, शेयर करें, प्यारा सा कमेंट करके बताएं रेसिपी कैसी लगी। और ये मैं अभी आपको उठा के दिखाती हूँ, यकीनन आप लोगों का भी दिल ललचाएगा और आप इसको बनाने के लिए ज़रूर दौड़ेंगे। तो इसे बनाइए और प्यारा सा कमेंट करके मुझे बताइए कैसी लगी रेसिपी। और रेसिपी को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thanks for watching. Allah Hafiz.